प्रभु यीशु के मधुर नाम में नमस्कार दोस्तों। आज फिर से परमेश्वर के वचन के समक्ष बैठकर परमेश्वर के वचन से एक हिस्सा लेकर उसका अध्ययन प्रस्तुत करने में मुझे बहुत खुशी हो रही है। कारण कई हैं। एक यह है कि परमेश्वर के वचन का अध्ययन हमारे जीवन में अपने आप में एक बहुत धन्य बात है। अध्ययन के लिए दूसरों को प्रेरित करना वो भी जीवन में एक बड़ी धन्य बात है। और अध्ययन के लिए तैयार लोगों को परमेश्वर का वचन समझाना या परमेश्वर के वचन का व्याख्यान करना और उनको प्रोत्साहित करना, ये भी आत्मिक जीवन में एक बहुत बड़ी बात है। आज के अध्ययन के लिए मैं आपका ध्यान पहला पतरस चार दस की ओर ले जाना चाहता हूँ। पहले पतरस चार दस में एक विशेष विषय के बारे में हम पढ़ते हैं और विषय है आत्मिक वरदान। आत्मिक वरदानों के बारे में परमेश्वर के वचन में कई जगह हमको शिक्षा मिलती है, लेकिन इनमें से चार मुख्य भाग हैं जो आत्मिक वरदान और उससे संबंधित परमेश्वर के वचन या पवित्र शास्त्र को या धर्मशास्त्र को विस्तार से समझाता है। रोमियो की पत्री बारहवां अध्याय, पहला कुरिन्थियों बारह, तेरह, चौदह अध्याय, इफिसियों चौथा अध्याय और पहला पतरस चौथा अध्याय। याद रखना काफी आसान है। शुरू के दो जो है उनमें बारह याद रखिए, रोमियो बारह, पहला कुरिन्थियों बारह, बारह से दो अध्याय और तेरह चौदह। लेकिन यदि आप रोमियो बारह, पहला कुरिन्थियों बारह याद रखेंगे तो इन दोनों हिस्सों को याद रखना आसान है। और यदि आप इफिसियों चार और पहला पतरस चार याद रखेंगे तो दू, जो दूसरे दो पद हैं वो याद रखना आसान है। पहले के ये जो बारह अध्याय मैंने आपको बताए, रोमियो बारह और उसके अलावा खासकर पहला कुरिन्थियों बारह, तेरह, चौदह, उसमें विषय को काफी विस्तार से समझाया गया है। इफिसियों में विस्तार कम है, पहला पतरस चार दस में विषय का विस्तार और भी कम है, लेकिन हमारे एक क्लास के अध्ययन के लिए पर्याप्त है और इसलिए हम उसको पढ़ेंगे। पहला पतरस चार दस में लिखा है, जिसको जो वरदान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के भले भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाए। सवाल यह है कि वरदान का क्या मतलब है, क्योंकि यहां पर चर्चा वरदान के ऊपर है। वरदान के बारे में परमेश्वर के वचन में खासकर पहला कुरिन्थियों बारह, तेरह, चौदह में जो शब्द प्रयुक्त किए गए हैं, उनके आधार पर हम इस बात को समझ सकते हैं कि आत्मिक वरदान एक विशेष योग्यता है या विशेष आत्मिक योग्यता है जो हर व्यक्ति को उद्धार के समय पवित्र आत्मा के द्वारा दी जाती है। आप कहेंगे सबको दी जाती है क्या? जी हाँ। इसीलिए पहला पतरस चार दस जो है उसके आरंभ में ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि जिन जिन को वरदान मिला है, लेकिन यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है जिसको जो वरदान मिला है। इसका मतलब यह है कि यदि आप एक मसीही हैं, मसीह से मेरा तात्पर्य यह है कि यदि आपने प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया है तो आपको निश्चित रूप से कम से कम एक वरदान मिला है, क्योंकि परमेश्वर का वचन ही कहता है कि जिसको जो वरदान मिला है, यह नहीं कि जिन जिन को वरदान मिले हैं, सबको मिला है और जिस जिसको जो मिला है वो उसका उपयोग करे। पहला कुरिन्थियों बारह अध्ययन करने पे यह बात स्पष्ट हो जाती है कि पवित्र आत्मा अपनी इच्छा के अनुसार ये वरदान विश्वासियों को देते हैं। वो अलग विषय है, उसको हम बाद में देखेंगे। आज जो वरदान मिले हैं उनका उपयोग कैसे किया जाए इसके बारे में है। इसकी एक पृष्ठभूमि मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। प्रभु यीशु ने कई उदाहरण दिए थे जिसमें स्वामी दासों को बुलाकर उनको एक धनराशि देता है। आज हम उस अनुवाद को पढ़ते हैं कि उसको जो है एक तोड़ा दिया या उसको ये दिया, एक दीनार दिया, तो हमारी भाषा में कोई मायना नहीं रखता है। लेकिन जब हम उसको ओरिजिनल भाषा में देखते हैं तो कम से कम प्रभु ने जो उदाहरण दिए थे उसमें से एक में स्वामी ने दासों को जो दिया था वो सोने का एक पिंड था, लगभग एक किलोग्राम का एक पिंड था। इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि स्वामी ने दासों को जो दिया वो एक बेशकीमती संपदा थी, जिसे अपन कैपिटल भी बोलते हैं। और प्रभु ने ये जो इस तरह के उदाहरण दिए थे, ये उपमाएं दी थी, उसमें कम से कम एक में दासों को न केवल दिया बल्कि उनसे ये भी कहा कि जाओ विनिमय करो। उससे वो जो पृष्ठभूमि है उससे हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि प्रभु जो आत्मिक वरदान देते हैं, प्रभु के ही शब्दों में उसे एक आत्मिक पूंजी समझना चाहिए। हम जानते हैं कि किसी भी छोटे या बड़े व्यापार के करने के लिए पूंजी की जरूरत पड़ती है, खासकर बड़ा व्यापार हो तो उसमें काफी पूंजी की जरूरत पड़ती है। तो प्रभु ने वो जो पृष्ठभूमि अपने जीवन काल में दी थी उसके आधार पर और उसके बाद में नए नियम के की चार पत्रियों में हमको जो आत्मिक वरदानों के बारे में जो बातचीत मिल, जो वर्णन मिलता है, उसके आधार पर हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि आत्मिक वरदान जब पवित्र आत्मा अपनी इच्छा के अनुसार एक नए विश्वासी को देते हैं तो वो एक बहुत बड़ी आत्मिक पूंजी है। और जब परमेश्वर का वचन कहता है कि जिसको जो पूंजी मिली है, जिसको जो वरदान मिला है, उसका अनुवाद हम यूँ भी कर सकते हैं कि जिसको जो आत्मिक पूंजी मिली है वो उसका उपयोग करे। जब भी मैं आत्मिक वरदानों के बारे में बोलता हूँ तो मुझे कई कहानियाँ याद आती हैं, जिसमें एक कहानी मैं आपको बताऊँ। मेरा बचपन मध्य प्रदेश के ग्वालियर में बीता था। वहाँ बहुत ही व्यस्त एक रोड के बगल में मसीही प्रार्थनालय था, जहाँ पर हम लोग रहते थे। और रोज शाम को लगभग अंधेरा होते होते हमारे घर के सामने एक भिखारी आके बैठता था और बहुत ही दयनीय आवाज में, ए जाने वाले, कुछ दे जा, प्रभु तेरा भला करेंगे। और वो ऐसी दर्दनाक आवाज में ये पुकार लगाता था कि जाने वाले के हाथ अकस्मात अपनी जेब की ओर चले जाते थे और वो कुछ ना कुछ दे के चला जाता था। इस तरह से कई साल गुजर गए। अचानक उसका आना बंद हो गया। दो दिन के बाद अखबार में खबर आई कि फलानी जगह पर जो भिखारी बैठकर याचना करता था उसकी मौत हो गई है और उसके घर या रिश्तेदार ना होने के कारण नगर पालिक निगम ने जाकर उसकी डेड बॉडी को दफनाया, उसको संस्कार किया। ये तो स्वाभाविक बात है, हमारी नगर पालिका इस तरह के काफ़ी अच्छे कार्य करती थी, लेकिन अखबार में उसके बाद जो खबर थी वो चौंका देने वाली खबर थी। खबर ये थी कि ये भिखारी कई सालों से इस तरह से जो भीख मांग रहा था उसको नियमित रूप से दिन के समय वो बैंक में जमा करवा देता था। शाम को भीख माँगता था, अगली सुबह वो बैंक में जमा कर देता था। खासकर जब खुले पैसे की बड़ी कमी थी तो सुबह वो ये पैसा ऊँची रेट पर होटल वालों को और तांगे रिक्शे वालों को देता था और उनसे जो नोट मिलते थे वो बैंक में जमा कर देता था। और दिन भर दूसरों के दिए खाने पर गुजार करता था, दूसरों के दिए हुए कपड़े पर गुजार करता था। और इस तरह से उसने कई सालों में जो पूंजी बैंक में डाली थी, दस लाखों में वो पूंजी थी। ना केवल बैंक में पैसा था, उसके पास ज़मीन जायदाद भी थी और उसने इसी पूंजी से कई मकान भी खरीदे थे जिनको किराए पे उठा रखा था। वो किराया भी जो है बैंक में जमा करता था, लेकिन वो अपने खुद के मकान में रहने के बदले पुराने जमाने के एक मकान में रहता था जहाँ उसे नाम मात्र का किराया देना पड़ता था। कुल मिलाकर जब उसकी संपत्ति का हिसाब लगाया नगर निगम ने तो पता चला कि उस दिन, जिस दिन नगर निगम के पास ये पैसा आया, इस आदमी की चल और अचल संपत्ति कुल करोड़ों रुपए में थी। आपने भी इस तरह की कहानियाँ पढ़ी होंगी। इस तरह के लोग कई जगह होते हैं, कोई भिखारी, कोई चपरासी, कोई गाँव का गरीब आदमी। लेकिन इन सब घटनाओं में एक कॉमन बात जो हम देखते हैं वो यह है कि उसके पास इतनी पूंजी थी कि उसकी दस पीढ़ियाँ खाए तो अभी पूंजी खत्म नहीं होती, लेकिन इस पूंजी का फायदा उसको नहीं हुआ। उसने कभी एक आसान जिंदगी, एक आराम की जिंदगी नहीं बिताई। उसने कभी ढंग के कपड़े नहीं पहने, उसने कभी ढंग का खाना नहीं खाया, उसने जीवन में कभी आनंद के क्षण नहीं देखे। पूंजी के अभाव के कारण नहीं, बल्कि उसके पास जो पूंजी थी उसका उसने उपयोग नहीं किया। उपयोग ना करने के कारण जीवन भर वो करोड़पति कंगाल ही बना रहा और फाइनली ठंड के कारण और भूख के कारण उसकी मृत्यु हुई। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, पवित्र आत्मा ने मुझे और आपको जिस क्षण हमने उद्धार पाया, उस क्षण जो आत्मिक वरदान दिया है, उस आत्मिक वरदान का उपयोग हम नहीं करते हैं तो मेरी और आपकी स्थिति उस भिखारी के समान है जिसके पास अथाह पूंजी थी, लेकिन वो मरा भूख से और ठंड से। हमारे पास पवित्र आत्मा द्वारा दी गई अथाह पूंजी है, लेकिन यदि आप आत्मिक वरदान के बारे में अज्ञात है, उसका उपयोग नहीं करते, तो हम भी उस अथाह पूंजी को बर्बाद कर रहे हैं। उस भिखारी में और हम में एक फर्क है, वो तो चला गया, उसके साथ साथ उसका नुकसान हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया। लेकिन हम लोग इस तरह से नहीं जाएँगे। हम लोग जब इस पृथ्वी को छोड़कर जाएँगे तो प्रभु के द्वारा दिए गए नए शरीर में, महिमित शरीर में अनंत काल तक परमेश्वर के साथ जीवन बिताएँगे। और हमने इस पृथ्वी पर जो भी आत्मिक पूंजी इकट्ठी की है या विनिमय के द्वारा पूंजी को जो बहुत अधिक बढ़ा लिया है, वो भी हमारे साथ जाएगा।
इसका इशारा प्रभु यीशु ने कहा था कि प्रिय दास, तू थोड़े में विश्वस्त रहा, जा दस शहरों का मालिक हो जा। इसी तरह से मेरा और आपका एक दिन न्याय होगा। जब हम प्रभु को ये हिसाब देंगे कि प्रभु ने हमको जो पूंजी दी थी उसका हमने क्या उपयोग किया, कैसे उपयोग किया और हमने उस पूंजी को कितना गुना बढ़ाया। यदि इस भिखारी के समान हम अपनी पूंजी को इधर उधर दबा के रखें तो जब हम यहाँ से चले जाएँगे और जब हमारा हिसाब लिया जाएगा, तब प्रभु में नवजीवन पाने के बावजूद पवित्र आत्मा से कम से कम एक आत्मिक वरदान के रूप में आत्मिक पूंजी मिलने के बावजूद और हर क्षण हमारी मदद के लिए पवित्र आत्मा की मौजूदी, मौजूदगी के बावजूद हम आत्मिक रूप से कंगाल ही रह जाएँगे और शाश्वत काल तक, शाश्वत का मतलब है कभी खत्म होने वाले काल तक हमें इसका अफसोस रहेगा कि अवसर मिला, हमने उस अवसर का उपयोग नहीं किया। प्रभु यीशु ने पृष्ठभूमि में जो कहा था कि उस दास से जिसने, जिसको एक मिला था, जिसको जो है एक ने तो रूमाल में बाँध रखा था, एक ने जमीन में गाड़ दिया था, उन दासों से हर एक से उस स्वामी कहता है, हे दुष्ट दास। उसमें एक उपमा में तो प्रभु ये भी उससे पूछते हैं कि तूने क्यों उसको ब्याज पर नहीं उठा दिया। जब एक किलो सोना मिला है, प्रभु यीशु के जमाने में सर्राफ लोग होते थे जो बाकायदा पैसा या सोना लेके जो है उस पर ब्याज देते थे, तूने क्यों उसको ब्याज पे नहीं उठा दिया? यदि तूने ऐसा किया होता तो मैं वापस आकर अपनी पूंजी भी ले लेता, अपना ब्याज भी ले लेता, तुझे कुछ ना करना पड़ता। लेकिन जानते हुए भी तूने ऐसा नहीं किया, इसलिए प्रभु उसको हे दुष्ट दास कहकर संबोधित करते हैं। इतना ही नहीं, प्रभु उस घटना में प्रभु ये बताते हैं कि स्वामी ने अपने दास को सजा दी। हम जिन लोगों ने उद्धार पाया है, हम नरक की सजा से तो मुक्त हो चुके हैं, लेकिन परमेश्वर का वचन ये याद दिलाता है कि हिसाब देना पड़ेगा, और जब हिसाब देंगे तो आत्मिक वरदानों के रूप में प्रभु ने हमको जो पूंजी दी है उस पूंजी के उपयोग के बारे में भी हमें हिसाब देना होगा। इसलिए परमेश्वर का वचन याद दिलाता है, जिसको जो वरदान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाए, मतलब वो उसका उपयोग करे। तो मेरा आज आपसे पहला प्रश्न यह है, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, आज से कुछ महीनों पहले या कुछ सालों पहले आपने प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया होगा। और जिस क्षण आपने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया, उस क्षण पवित्र आत्मा ने आपके जीवन के लिए सबसे उपयुक्त कम से कम एक आत्मिक वरदान आपको दिया। क्या इतने महीनों के या इतने सालों के बाद आपने उस आत्मिक वरदान को पहचान लिया है? पहचाना है क्या? मैं अपना ही उदाहरण देना चाहता हूँ। मैंने काफी अर्ली उम्र में ही प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण कर लिया था, लेकिन मैं आत्मिक वरदानों से अपरिचित था, नहीं जानता था। कभी इस विषय में कोई संदेश नहीं सुना, कोई बाइबल क्लास नहीं सुना। प्रभु के वचन से भी पढ़ा तो कभी मैं ना तो उसको समझ पाया, ना ही डिटेल में समझने की कोशिश की। मैं लगभग 16 साल का था जब पहली बार आत्मिक वरदानों के बारे में मैंने क्लास अटेंड की। तब मुझे पता चला कि आत्मिक वरदान होते हैं और तब से मैं अपने आत्मिक वरदानों को ढूँढने लगा। लेकिन वो 16 साल से कई साल पहले मैंने प्रभु यीशु को जब मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया था, तब मुझे प्रभु ने आत्मिक वरदान दिया था। तब से लेकर 16 साल की उम्र में जब मैं उसे आत्मिक वरदान होते हैं ये समझकर अपने आत्मिक वरदानों को ढूँढने लगा, इतने साल वो पूंजी मेरे पास बेकार पड़ी रही। यही मेरा आज आपसे प्रश्न है। आपने प्रभु यीशु को काफी पहले या कुछ महीनों पहले मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया होगा। ग्रहण करते ही आपको जो पूंजी दी गई है वो पूंजी क्या है, इसका आपको कुछ अनुमान है क्या? जितने दिन हम अज्ञानी रहेंगे उतना ही अधिक पूंजी का दुर्विनियोग होता रहेगा, क्योंकि प्रभु की नजर में और प्रभु की वाणी के अनुसार जिसने पूंजी का उपयोग नहीं किया वो पूंजी का दुर्विनियोग कर रहा है या उसका गलत उपयोग कर रहा है। आपने अपने आत्मिक वरदान को पहचाना है क्या? आप पूछेंगे, ब्रदर आत्मिक वरदानों को कैसे पहचान सकते हैं? साफ बात है, जब एक व्यक्ति परमेश्वर के वचन का अध्ययन करता है, जब मंडली में जो भी उसको आत्मिक अवसर मिलते हैं उन सब अवसरों का उपयोग करता है, तो प्रभु उसके ऊपर अपनी इच्छा प्रकट करते हैं। और जैसे जैसे प्रभु अपनी इच्छा प्रकट करते हैं उसके साथ साथ वो अपने आत्मिक वरदान को भी पहचानने लगता है। यह है आत्मिक वरदानों को पहचानने का तरीका, उसका कोई शॉर्टकट नहीं है। तो यदि आपने आज तक अपने आत्मिक वरदानों को नहीं पहचाना है तो जरा आँख खोलिए। आप जिस मंडली में जाते हैं, जिस चर्च में जाते हैं, वहाँ पर आपको जो आत्मिक अवसर मिलते हैं उन अवसरों का खुलकर आप उपयोग करते हैं क्या?
या अवसरों को रिफ्यूज कर देते हैं। देखिए, प्रभु उसी व्यक्ति को रोशनी देते हैं, उसी व्यक्ति को रास्ता दिखाते हैं जो रास्ता पाने के लिए तैयार है, और रास्ता पाने के लिए जो तैयार है उसके सामने जो भी आत्मिक अवसर आते हैं वो उन अवसरों का भरपूर उपयोग करता है। तो आज से आपके आत्मिक जीवन में आपको प्रभु ने जो अवसर दिए हैं उन अवसरों का उपयोग कीजिए और जल्दी ही आपको ये बात जो है व्यक्त साफ जो है पता चल जाएगी कि आपका आत्मिक वरदान क्या है। तो जो वरदान मिला है वो उसे परमेश्वर के भंडारी के समान। आजकल भंडारी नहीं होते हैं, बहुत कम लोगों के, के घरों में भंडारी होते हैं, लेकिन आज से कुछ दशाब्दी पहले तक जो बड़े धनी लोग होते थे उनके घर में एक मुनीम होता था। मुनीम सुबह आकर बिजनेस वगैरह करता था, सेठ आराम से लेट आता था और जल्दी उठ जाता था। मुनीम शाम तक सारा व्या, व्यापार करता था, बही खाता रखता था, हिसाब रखता था और बाद में जो है सेठ को हिसाब देता था। यह है भंडारी। परमेश्वर के वचन में भी हम भंडारियों को देखते हैं। उसका सर्वोत्तम उदाहरण है यूसुफ। यूसुफ जब पोतीफर के घर में दास के या गुलाम के रूप में पहुंचा तो पोतीफर ने उसे अपना भंडारी बना दिया, सब चीजों की जिम्मेदारी दे दी। वो है भंडारी। बाद में यूसुफ को जब फिरौन ने अपना मंत्री नियुक्त किया तो मिस्र देश का सारा धन, जन धन सब उसके हाथ में दे दिया और वो फिरौन के लिए कार्य करता था। वो है भंडारी। प्रभु ने मुझे और आपको भंडारी बनाया है। आधुनिक शब्दों में कहा जाए तो मैनेजर बनाया है। मैनेजर हर चीज को मैनेज करता है, मतलब हर चीज को नियंत्रित करता है, लेकिन वो मालिक नहीं है। मालिक होता तो मालिक कहलाता है, ना कि मैनेजर। भाई और बहनों, मैं और आप परमेश्वर के भंडारी हैं और भंडारी के रूप में हमारी जिम्मेदारी है कि आत्मिक वरदानों का सुबह से शाम तक जीवन के हर क्षण विनिमय करें। ओके, आगे परमेश्वर के वचन में लिखा है नाना प्रकार के अनुग्रह के भले भंडारी। यहाँ और भी कई शब्द आ गए हैं, नाना प्रकार के। इससे हमको यह बात स्पष्ट हो जाती है कि प्रभु जो आत्मिक वरदान देते हैं उसमें बहुत अधिक विविधता है। मुझे कुछ देते हैं, मेरे भाई को कुछ देते हैं, आपको कुछ और देते हैं। इवन मुझे और आपको एक ही वरदान दिया तो इवन उस एक ही वरदान में विविधता पाई जाती है। ये परमेश्वर का वचन इस तरह से यहाँ पर और अन्य जगहों पर विविधता के बारे में इसलिए बोलता है क्योंकि मसीही जगत में कई बार एक या दो वरदानों को लोग जो है जबरदस्ती सबके सामने खींच तान के सबसे बड़ा बनाने की कोशिश करते हैं। उदाहरण के लिए अन्य भाषा, अन्य भाषा पहला कुरिन्थियों बारहवें अध्याय में जो आत्मिक वरदान बताए गए थे उसमें से एक वरदान है। स्थायी है, अस्थायी है, वो अलग चीज है, उसका अध्ययन हम अलग करेंगे। लेकिन कुछ लोग उस एक वरदान को जो है जिस तरह से फुग्गे को फुला फुला के बड़ा बना देते हैं, उस तरह से बड़ा बना के बस वही एक वरदान है और सब लोग उसकी कामना करें, ऐसा सिखाते हैं। ये गलत है। परमेश्वर का वचन स्पष्टतया बताता है कि प्रभु जब आत्मिक वरदान देते हैं तो नाना प्रकार के वरदान देते हैं, और जब प्रभु विविध प्रकार के वरदान देते हैं और जब प्रभु ने ही उसमें एक विविधता रखी है, तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उस विविधता को, अनेकता को जो है वो एक में ना बांटें, एक में ना बदलें। प्रभु क्यों प्रभु ने विविधता रखी है ये प्रभु जानते हैं, लेकिन रखी है ये बात परमेश्वर का वचन स्पष्टता बताता है। यह एक शब्द और आया है, नाना प्रकार के अनुग्रह के आत्मिक वरदान पाना एक अनुग्रह है। इसमें मेरी और आपकी कोई योग्यता नहीं है। पवित्र आत्मा अपनी इच्छा के अनुसार देते हैं। सर्वज्ञानी, सर्वव्यापी और सर्वशक्तिमान पवित्र आत्मा जानते हैं कि हमको क्या चाहिए, और इसलिए मेरी और आपकी योग्यता के आधार पर आत्मिक वरदान नहीं दिया जाता है, बल्कि पवित्र आत्मा अपने अनुग्रह के आधार पर देते हैं। ये परमेश्वर का अनुग्रह है। एक और शब्द यहां पर विशेष है, वो है भले भंडारी। इसके पीछे कारण है, एक भंडारी, एक मैनेजर, एक स्टोर कीपर भला भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है। मैं अपने स्वयं के जीवन में ऐसे कई लोगों को जानता हूं जो मैनेजर या स्टोर कीपर रहते समय थोड़ा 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 सामान अपने दफ्तर से खींचकर अपने घर लाते थे। प्रभु यीशु के जमाने में भी जो भंडारी लोग थे उनमें से कुछ थे जो इस तरह का काम करते थे। आपको याद होगा प्रभु ने एक उदाहरण बताया था कि एक भंडारी था, उससे कहा कि हिसाब दो, तो उसने एक को बुला के पूछा, ए तुम्हारा कितना लोन है? तो बोला कि सर इतना है। अच्छा, उसको घटा के इतना लिख दो। उसने खूब जम के जो है वहां पे लोगों को अपने मालिक के खर्चे पे जो है लोगों को जो है छूट दी। यह है बुरे भंडारी का। दुनिया के हिसाब से वो स्मार्ट था, बुद्धिमान था, उसका स्वयं का मालिक कहता है कि वो बुद्धिमान था, लेकिन दुनिया के हिसाब से बुद्धिमान था, परमेश्वर के हिसाब से नहीं। प्रभु यीशु ने उस उदाहरण में बताया था कि जब दुनिया के लोग दुनियावी तौर से बुद्धिमान हैं तो परमेश्वर के बच्चे आत्मिक तौर पर बुद्धिमान क्यों नहीं हैं? यह लापरवाही नहीं है क्या? तो मुझे और आपको परमेश्वर के भंडारी जब प्रभु ने बनाया है तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम भले भंडारी के रूप में काम करें। कई बार आत्मिक वरदानों का उपयोग स्वार्थ के लिए किया जा सकता है। कई वरदान इस तरह के हैं जिनका उपयोग स्वार्थ के लिए किया जा सकता है।
कई लोग हैं जो स्वार्थ के लिए करते भी हैं। जैसे प्रभु का वचन सुनाने की सामर्थ प्रभु ने किसी को दी है और वो उस वचन को सुनाकर जब लोग झूमने लगते हैं तो उसके बाद जो है लोगों से कहता है कि प्रभु से और अधिक अनुग्रह पाने के लिए प्रभु को दीजिए। और जो है जनता के बीच में मीटिंग जो चल रही है उसमें जनता के बीच में बाल्टी जो है आगे बढ़ा दी जाती है कि आप इसमें प्रभु के लिए अपना दान डालें। प्रभु क्या है, वो बाल्टी जो है सीधे इस प्रचारक के कमरे में पहुंचाई जाती है। और इस तरह से कई प्रचारक हैं जो करोड़पति या अरबपति हो चुके हैं। कम है लेकिन है इस तरह के लोग मसीही जगत में जो हम इस, जो हमको एक बार और याद दिलाता है, प्रभु ने यदि हमको भंडारी बनाया है तो हमें भले भंडारी रहना, बने रहना चाहिए। भले भंडारियों के समान आगे हम देखते हैं, एक दूसरे की सेवा में लगाएँ। कई आत्मिक वरदान ऐसे हैं जिसके द्वारा हम मनुष्य के सामने बड़े बन सकते हैं। खासकर पुलपिट में प्रभु का संदेश देने का जो आत्मिक वरदान है उसका दुर्विनियोग करके लोग जो है अपने आप को बहुत बड़ा सांसारिक रूप से बना सकते हैं। परमेश्वर का वचन याद दिलाता है कि आत्मिक वरदानों का उपयोग मेरी, मेरे और आपके स्वार्थ के लिए नहीं बल्कि परमेश्वर की सेवा के लिए होना चाहिए। तो मेरे प्रिय मित्रों, जो हमने देखा उसके एक सारांश, मैसेज अभी खत्म नहीं हुआ लेकिन एक सारांश, हम सबको कम से कम एक वरदान अपने उद्धार के समय मिला है। यह वरदान एक महान पूंजी है और इसका उपयोग नियमित रूप से करना और प्रभु के लिए पूंजी बटोरना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। ये हमको पूंजी जो मिली है इसमें हमारी कोई योग्यता नहीं है, प्रभु ने अपने अनुग्रह के कारण हमको दिया है। इस तरह से जो आत्मिक वरदान दिए गए हैं उसमें विविधता है, इसलिए एक के पीछे ना भागें। भंडारी भला होना चाहिए, बुरा नहीं। अब इससे संबंधित दो तीन बहुत ही आवश्यक आत्मिक पाठ मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। पहली बात, नाम भंडारी है जिसका मतलब यह है कि पूंजी आपके हाथ में है, लेकिन पूंजी आपकी नहीं है। हमें कभी यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि प्रभु ने आत्मिक वरदान मेरे और आपके हाथ में दे दिया है। ये एक बहुत बड़ी पूंजी है, बहुत भारी पूंजी है, लेकिन ये ना तो मेरी संपत्ति है ना आपकी संपत्ति है। ये पूंजी प्रभु की है और प्रभु ने हमको उस पूंजी का मालिक नहीं, उसका मैनेजर या उसका भंडारी बनाया है। दूसरी बात, जब एक भंडारी उसको मिली पूंजी का सही विनिमय करता है तो उससे मालिक को बहुत अधिक फायदा होता है, और जब मालिक को फायदा होता है तो मालिक हमेशा अपने दास को, उस भंडारी को भी उसमें से भरपूर पूंजी देता है। प्रभु यीशु के जमाने के ही कई उदाहरण हैं इतिहास में हम देखते हैं, जहां अच्छे भंडारियों को उनके स्वामियों ने इतना धन दिया कि उस पैसे के उपयोग से उन्होंने अपने खुद की आजादी खरीद ली और वे स्वतंत्र बन गए। यह हमको ये याद दिलाता है, आत्मिक जीवन में मुझे और आपको हम लोग गुलाम नहीं हैं, प्रभु के गुलाम हैं एक और तरीके से, लेकिन दूसरी ओर प्रभु ने हमको स्वतंत्र बनाया है। हमें अपनी आज़ादी खरीदने की जरूरत नहीं, प्रभु ने हमको अपने खून के द्वारा हमको आज़ादी दी है। लेकिन ये दूसरा पॉइंट हमको ये याद दिलाता है कि जब हम पूंजी का सदुपयोग करके स्वामी के लिए दो गुना, पांच गुना और दस गुना लाएंगे तो प्रभु कभी भी हमारी उपेक्षा नहीं करेंगे। दो शहर का स्वामी बन, पांच शहर का स्वामी बन, दस शहर का स्वामी बन, जब प्रभु अपने दास से कहते हैं तो वो इस बात को याद दिलाता है कि जब दास पूंजी का विनिमय सही रीति से करता है तो उससे मालिक को फायदा होता है और मालिक उसका एक हिस्सा दास को भी देता है। यदि आप अपने आत्मिक जीवन में अनुग्रह पाना चाहते हैं, प्रभु की ओर से दी गई पूंजी अपने स्वयं के लिए चाहते हैं, तो प्रभु का वचन याद दिलाता है कि आपको जो आत्मिक पूंजी दी गई है उसका दुर्विनियोग करने के बदले उसका विनियोग करें, अच्छी तरह से करें, बहुत अच्छी तरह से करें, स्वामी आपको जरूर कृतार्थ करेंगे। तीसरी बात, जिसको भी पूंजी दी गई है एक दिन उससे हिसाब मांगा जाता है और हिसाब देना जरूरी है। आप उस हिसाब के दिन को अवॉइड नहीं कर सकते। जिस दिन हिसाब दिया जाता है उस दिन जिसने पूंजी का उपयोग सही रीति से किया है उसको प्रतिफल मिलेगा, लेकिन पूंजी का दुर्विनियोग करके कोई भी बच नहीं सकता है। प्रभु ने जो उदाहरण दिए थे उसमें हम देखते हैं कि पूंजी के दुर्विनियोग जिन दासों ने किया था उनको सजा मिली थी। पहले कुरिन्थियों तीसरे अध्याय में हम ये देखते हैं कि आग हर एक व्यक्ति का कार्य परखेगी और जिसने घास, फूस और लकड़ी से ढांचा बनाया है वो जल जाएगा। सिर्फ सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थर के द्वारा जो रचना हुई है वो बचा रहेगा। ये हमारे आत्मिक जीवन के बारे में है कि एक दिन हिसाब देना पड़ेगा और जब हम हिसाब देंगे तो ऐसी कई बातें होंगी जो जल जाएंगी।
इब्रानी के पत्री छठे अध्याय में भी हम देखते हैं कि भूमि बच जाएगी लेकिन जलते जलते। जो फिर से ये बात हमको याद दिलाती है कि आत्मिक जीवन में हिसाब देना होगा, हर चीज का हिसाब देना होगा, जिसमें से एक है आत्मिक वरदान। तो दास को कभी भूलना नहीं चाहिए कि एक दिन हिसाब देना होगा और उस दिन या तो उसे प्रतिफल मिलेगा या वो प्रतिफल खो देगा। खोए हुए प्रतिफल के साथ शाश्वत जीवन बिताना अपने आप में एक बड़ी सजा है, जब हमारे चारों तरफ तमाम लोग अपने प्रतिफलों के साथ चलते फिरते हैं। तो मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आत्मिक वरदानों के बारे में आज हमने जो परमेश्वर के वचन से देखा, उसमें से ये तीन बातें एक और बार मैं याद दिलाना चाहता हूँ। पहली बात, प्रभु ने दिया है, संपत्ति प्रभु की है, मेरी आपकी नहीं है, हम लोग मालिक नहीं है, भंडारी हैं, और, और ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए। दूसरी बात, यदि आप प्रभु के लिए सही विनिमय करेंगे तो जिस तरह से प्रभु ने कहा था दो शहर, पांच शहर या दस शहर का अधिकारी हो, प्रभु उसका भरपूर प्रतिफल मुझे और आपको देंगे। प्रभु के भंडार से चोरी करने की जरूरत नहीं है, प्रभु को धोखा देने या लूटने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। तीसरी बात, हर गुलाम, हर भंडारी का एक दिन लेखा जोखा होगा। उस दिन हमको हिसाब देना पड़ेगा। जिसने प्रभु के लिए कमाया है उसको प्रभु से आशीष मिलेगी, जिसने प्रभु का दिया हुआ बर्बाद कर दिया है, प्रभु से जो आशीष मिलनी है वो नष्ट कर देगा और उस नाश के साथ वो अपने अनंत काल तक जिएगा। क्लोजिंग में मैं फिर से आपसे पूछना चाहता हूं, आपने प्रभु को कब ग्रहण किया? कुछ महीने पहले या कुछ साल पहले? उसके बाद आपने आत्मिक वरदानों को पहचाना है क्या? नहीं पहचाना तो क्यों नहीं पहचाना? क्या बहाना है? प्रभु के सामने कोई भी व्यक्ति क्या बहाना बना सकता है? मान के चलिए कि आज तक आपने आत्मिक वरदानों के बारे में नहीं सुना था, तो आज आपने सुन लिया है। आज आप जान गए हैं कि जिस क्षण आपने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया, उस क्षण आपको कम से कम एक आत्मिक वरदान दिया गया था प्रभु की करुणा के कारण। कम से कम उस आत्मिक वरदान को ढूंढ कर, पहचान कर, पोषण करके, उस पूंजी को निवेश करके प्रभु के लिए और अधिक पूंजी कमाने की कोशिश करें। आप शायद आखिर में पूछेंगे, ब्रदर एक बार और बता दीजिए कि आत्मिक वरदानों को किस तरह से पहचाना जा सकता है। जैसे मैंने बताया था, इसके लिए कोई जादुई छड़ी नहीं है जो मैं आपके सर पे घुमा दूँ और आपको पता चल जाए। मेरे और आपके आत्मिक जीवन में हमको जो भी बातें पता चलती हैं वो दो तरह से पता चलती है। नंबर वन, जब हम परमेश्वर के वचन का पाठ करते हैं तो उसके द्वारा पता चलता है। नंबर टू, रोमियो के पत्री बारहवें अध्याय के पहले और दूसरे पद को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि जब परमेश्वर का वचन हमारे मनों को बदल देता है, परिवर्तित कर देता है, तब हम अनुभव से परमेश्वर की इच्छा को पहचानते हैं। अनुभव कैसे? प्रभु ने आपको अपने आत्मिक जीवन में जो भी अवसर दिए हैं उन अवसरों का सही रीति से उपयोग कीजिए और जब आप सही रीति से उपयोग करेंगे, विश्वासियों की मंडली के साथ संगति में रहेंगे, तो धीरे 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 आपको यह स्पष्ट हो जाएगा कि आपका आत्मिक वरदान क्या है। मेरे साथ ऐसा ही हुआ था। मैं जब 16 साल का था तब मुझे पता चला कि आत्मिक वरदान होते हैं। तब से मैं अपने आत्मिक जीवन में जितना विश्वस्त रह सकता था उतना विश्वस्त रहने की मैंने कोशिश की। परमेश्वर का वचन का अध्ययन करता चला गया। धीरे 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 मेरे ही आसपास, मेरी ही मंडली के लोगों ने ये महसूस किया कि परमेश्वर के वचन की शिक्षा देना, टीचिंग, ये शायद मेरा आत्मिक वरदान है। उन्होंने मुझे अवसर दिए। हर अवसर का मैंने सही रीति से उपयोग किया और जैसे जैसे मैंने उपयोग किया वैसे वैसे मुझे ये बात स्पष्ट होती चली गई कि वा, वाकई में परमेश्वर के वचन को सिखाना, टीचिंग, मेरा आत्मिक वरदान है। बीएससी सेकेंड ईयर के आखिरी स्टेज आते आते मेरी ही मंडली ने मुझे नियमित रूप से मेरी ही मंडली में परमेश्वर की वचन की शिक्षा के लिए शिक्षक नियुक्त किया। मैं मंडली के एल्डर्स या मुखियों में से एक नहीं था। मैं उनसे उम्र में बहुत छोटा था, जूनियर था, लेकिन इसके बावजूद जब उनको ये बात महसूस हुई कि इस व्यक्ति का आत्मिक वरदान यह है, तो उन्होंने मुझे उसके लिए अवसर दिया। मैं ग्वालियर की अपनी मंडली का इसके लिए बहुत आभारी हूँ। तब से लेकर आज तक मैंने अपने आत्मिक वरदान को बहुत ही गंभीरता से लिया है। इसको पूरी तरह से विनिमय करने के लिए मैं बहुत अधिक समय देता हूँ परमेश्वर के वचन को पढ़ने, मनन करने, सीखने, इवन दूसरों से सुनकर सीखने के लिए। प्रभु आपकी मदद करे कि इसी तरह से आप भी नियमित संगति, परमेश्वर के वचन के नियमित पाठ और अपनी जो स्थानीय मंडली है उसमें अपने इन्वॉल्वमेंट के द्वारा अपने आत्मिक वरदान को पहचान सकें और पहचानने के बाद उसका भरपूर उपयोग कर सके, जिससे कि कल जब प्रभु के सामने मैं और आप खड़े हों तब प्रभु आपसे कह सके, हे मेरे विश्वस्त दास, मैंने तुझे बहुत बड़ी पूंजी दी थी, मेरे हिसाब से वो कुछ भी नहीं है, मेरे हिसाब से जरा सी पूंजी मैंने तुमको दी, लेकिन तुम उसमें विश्वस्त रहे और इसलिए जाओ दस शहरों के मालिक बन जाओ। या आत्मिक या आज की भाषा में कहा जाए तो जाओ, मैं तुमको एक बहुत बड़ा प्रतिफल देता हूँ, उस प्रतिफल के भागी हो। सारी दुनिया में जितने विश्वासी है वे देखेंगे। मतलब मैं सारी दुनिया से मेरा मतलब है आने वाली दुनिया में उस नए आकाश आकाश और नई भूमि में लोग देखें कि तुमने आत्मिक जीवन में क्या किया है और प्रभु ने तुमको क्या दिया है। इन सब बातों को समझने के लिए और इन बातों को समझकर मेरे और आपके जीवन में हम उत्साह के साथ अपने आत्मिक वरदानों को ढूंढकर उसका, उनका पोषण करके उनका अधिकतम उपयोग करने के लिए प्रभु मेरी और आपकी मदद करे। जय मसीह की। प्रभु आपकी मदद करें।